इससे पहले कोगाटेल को n ब traffic कर आया लेकिन बहुत अच्छा होता है अपने ख眠 पर लेकर अपको उसका गर्मी चेक कर लेना है ऑस्त्म फंड़ना सही नहीं रहता है को एसका आध inherent वो व lo mortator 홈 कर पिसके और हो गया दोनों का खाना आप बैगरें न यूटिम करें दिए को अब सब्सक्राइब बहुत बहुत स्वागर तर इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था यह तरा बाद शीच को मैं मेरा बाद बुदिंग फांचे मेरा घर में लेता है था था हैं चीच को मैं कहा रखता लेकिन वीडियो बनाया में काफी जादे रहा यह तो और यह ज़ो आई गए और यह तो आप हमें इसको बहुत ज्यादा स्ट्रॉव्जाना भी हो चुका है अन्गें अब होसा जींद अर्व इसको कांगीना देना होगा बहुत जोर से पात छाजर मैं कें लाएं ठीक है सो पहले आप लोगों दिखा देता हूं कि इसाड़ा चीक को मैं कहां राखता था मैंने जो चीक बागे का लेकर था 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 दो चीक ठीक है पहले और यहां एक बैठा है और वेट्रीस पर और रहा और यहां देखके आए था और आभी वेट्रीस का खाने का टाइम हो चुका है और आभी इन लोगों के लिए मैं फीड बनाऊंगा और बैट्रीक से देखनेगे देख लिए अलग अलग मैंने ऐसे बाकेट तायार किया था और नीचे मैं जो देता हूं और उसका उपर ही इन सब को रखता हूं यह रखने से यह लोग जो पौटी बागडा करते हैं वह आसानी से ठोप कर लेता है यह सारा चिक्स गंदा नहीं होता और मतलब पौटी करने को बात अब आसानी से ठोप कर लेता है उन लोगों उसके खुट का पौटी खाने का कोई चांसी नहीं मिलता है और यहां मैं दो को रखता हूं और इस बाकेट में में वह तो बजी सब्सक्राइब को रखता था एक्षिल मैंने तीन बजी सब्सक्राइब लेकिन एक का ऊपर का जो चोच वहां फोड़ा प्रॉब्रेम था इस लिए किसी तरीके से बहुत कोसेश करने के बाद भी उसको एंस नहीं दे पाया था इसलिए फिर से फाम में जाके उसका पार इसको छोड़ के आया था तो आभी जो है दो संकॉनियो का चिक्स जो पैचलेस को अबल का चिक्स और करते हैं और खाना बनाने से पहले हम लोग जो कर लेंगे पानी को हलका गुनगुना गरम कर लेंगे ठीक है और यह दोनों बहुत लटकत बहुत ज़्यादा जोर जोर से काट भी रहा है मतलब बहुत जोर से भूग लगा है इसलिए काटना स्टार्ट कर दिया है और पानी अभी गरम हो चुका है कि अपकर तो अभी हम लोग खाना तायार करेंगे हलका गुनगुना गरम पानी के साथ एग यह लोग ऐसे करके मीट करेंगे लिख्या न harvest is a ईक बहुत ही इंपोर्टेंट बाद हम लोग को धियान रगना है यह वी हम लोगा वार्ग्शिक्स को करेंगे बहुत ही इंपोर्टेंट में देखिये जो सीड्ध हम उन लोगों को खिलाएंगे यह बहुत जड़ा होगा तो कोई रिशन नहीं पतला होने से भ चीक्स को हम लग जब बहन फीट कराएंगे बहुत ज्यादा पतला बिल्कुल पतला खिलाना है और जैसे दीरे-दीरे उन लोग का एज बढ़ता जाएगा उसका खना गड़ा करके जाना है ठीक है पहले मैं जो फिलाता था तो उसका जो जो एक चमज डाला अभी गरम पनी के साथ A19 आधा चमज डाल देखे ठीक है और अभी तो कभी बड़े हो चुका है लगवग एक मैना हो रहा है तो एक मैना के चीक्स के लिए यह सही है और पहले मैं जब लेक्टेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है मतलब एक दिन बंद करके देखा कि यह लोग A19 को आशानी के डाइजेस्ट कर रहा है तो उसके बाद से देना बंद कर दिया और पॉटी को मैं टाइम टू टाइम चेक करता रहता हूं कभी अगर इन लोग का पॉटी पोड़ा सा वाइडिया ज्यादा ग्रीन होता है तो आएंड पे डाइबार्ट हो रहा है इतना ज्यादा खीला रहा है और यह जो ठीक बनाया और देखिए अभी लगभग एक मैना यह जो रहा है सारे चीक का और फिर भी फाना इतना पतला बना रहा हूं और अभी तक मैं इन लोग को चार ताइम जिब में चार टाइम करता तो अभी हैंट कराएंगे लेकिन अभी थोड़ा गरम है पहने इसको ठंड़ा कर लेंगा और यह जो बजी स्परोड होता है यह मतलब इन लोगों को तो काजने का बहुत ज़ला टेंडेंसी और इसको मतलब जहां भी मैं फोड़ू यह कहीं भी नहीं जाएगा और हाथ में आ इसको बहुत बहुत जोर जोरस सकता है और इससे पहले मैंने कभी कोगाटेल को फिक नहीं कराएं मश्मा अच्छा कर और हैंद्लों कोगाटेल बहुत ड़ा है अपना ज़िते सब्सक्राश को भी से कि चोटा सब्सक्राएं तो यह अभी से मतलब थोड़ा थोड़ा करके शिख गया है और हमको जो लग रहा है कोकाटेल बहुत अच्छा होगा ठीक है अभी बहुत गरम है और देखें कैसे काट रहा है देखें बहुत ज्यादा भूग लगा है इन लोग को कि लोग काफी सक्त हो गया है हाट हो गया है लोग अभी डाना देना और काल सुभाई इन लोगों है पार में ले जाके शोड़ दोगें और फ्रेंज आप सारे चीक्स को हैंड फीडिंग करने से पहले जो पीट आपने बनाया अपने स्कीन का उपर लेके आपको उसका गर्मी चेक कर लेना है क्योंकि ज़्यादा गर्म खाना खिलाएंगे तो बार्ट चीक्स का प्रॉब्लम हो सकता है इसलिए खिलाने से पहले यह मेलेडरी है आपको चेक कर लेना है कि वह बहुत ज़्यादा गर्म है के नहीं और खंडा करके भी खिलाना सही नहीं रहता है और हल्का हल्का गर्म रहेगा अच्छा पहले इन लोगों खिला दो थो थोड़ा सा देजू और वेजिस पैरोट को मैं जैसे खिलाता हूं ऐसे इसका चोंज बहुत ज़्यादा छोटा है इसलिए आसानी से यह फीड नहीं लेता है और ऐसे करके मैंने पाइप लगा के कभी भी किसी भी पैरोट को फीड नहीं करता हूं लेकिन वेजिस पैरोट के लिए आमको यह करना पड़ रहा है क्योंकि इसका चोंज इतना छोटा है कि मतलब यह लेना मुश्यव हो जाता है ठीक है और देखिए आभी इसको खिला दिया आभी और ज़्यादा नहीं कटेंगे जब भूका रहता है तक बहुत ज़्यादा का सीने पर आप यहां ऐसे हाथ लेके जाएंगे तो मतलब उपर चाड़ना स्टार्ट कर देता है और जब यह ट्रैक्टिस कराएंगे तो तभी आपको कॉमांड देना है तभी मतलब के पाप बोलने से वह समझ जाता है कि हाँ आपको ऊपर चाड़ना है और हो गया दोनों का खाना और यह लोग बिल्कुल भी नहीं काटेगा जब बुका रहता है तभी बहुत काटेगा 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 और कोकादिल के बारे में हमारा जादा कोई जानकार ही नहीं था लेकिन मैं अभी जो लेखना हूं कोकादिल बहुत अच्छा ट्रेंड होता है मैं इसको ट्रेंड करांगा कोसेज करूंगा और एक बात अभी तो उतना ज्यादा नहीं आया है इसके ज्यादा अगर ठंडा होता तो मैं जो करता यह सारा बाकेड में जहां रखता हूं उसका उपर एक 60 वाट या 100 वाट का लेंप लगा देता हूं ताके वहां का मौन थोड़ा गरम रहे आपको याद दखना है कि विटाउट फेदर मतलब जो सारा चीक का अभी फुल फेदर नहीं आया है या इसका थोड़ा बहुत आ गया है इसके भी कम फेदर है वो सारा चीक से अब 28 to 30 डिग्री तो सही रहता है और मैं जो करता हूं ऐसे करके इन लोगों को रख के ऐसे करके रहता हूं और इसका चारो तरप एक ताफट वैज लगता देता हूं इसका चारो तरप आ उपपर का मैं खुलाई शोल देता हूं चारो तरप ताफटल ला पेट देता हूं ताकि ठंडा हवा साइब से आसानी से आ ना सके तो ऐसे ही कुछ मैं रखता हूं तो और इसी तरीके से मैं इन सारे चीक्स को रखता हूं और बहुत अच्छे के यह लोग बड़े भी हो जाते हैं और कोई बीमारी या प्रॉब्लेम देखने को नहीं गिलता और आप भी काते हैं तो ट्राइब करके दिखिएगा ऐसे ही कीएगा तो आपका बार दील सही सलामत रहेगा कोई भी चॉब्लेम नहीं आएगा ठीक है तो अभी इन लोगा फीडिंग कॉंचिट हो गया है यहां मै लेकर गेव को भी मैंने पाला है लेकिन यह इतना अच्छा तेम होता है वह पहले मेरा कोई आपके पक्ते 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 अभी उन लोगों का अंदर जाने का सरह हो गया इसका हो गया आपी एक बजी स्पैरोट और यह दो बजी स्पैरोट को चला हो को दो चलो हो हो गया हौँ है अहुए है चलो हो गया हॉँ है तो फ्रेंट इस वीडियो को आच्छा लगा तो एक लाइप कर दीजिएगा और आप में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और सब्सक्राइब करने के बाद दखिए का उसका वगण में कि बेल आपने हो जाएगा अब वहां भी दबा दीजिएगा तक नेक्स टाइम जब यूट्यूब में में कोई नहीं वीडियो अप्रोड करूंगा तो उसका नोटिपरेशन पर डिरेक्टर आपका मुवाईल ये कंप्टर तक पहुंच जाएगा तो फ्रेंट्स फिलाल आज के वीडियो यहीं तक फिर